First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबूलेन, मेरठ।
मेरठ के जाकिर कालोनी में घर पर बकाया मांगने आए दो लोगों पर तेजाब डाल दिया गया। इस घटना से वहां अफरातफरी मच गई। दूसरे पक्ष ने 112 नंबर पर डायल कर सूचना दी कि कुछ लोग उसके घर लूट करने के इरादे से आए हैं। सूचना पाकर तुरंत ही पुलिस वहां पहुंच गई। एसिड में झुलसे लोगों को जिला अस्पताल भर्ती कराया गया है। पुलिस ने फिलहाल 3 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इस बारे में पुलिस क्षेत्राधिकारी कोतवाली अरविंद चौरसिया ने Firstbyte को यह जानकारी दी।
ये दो वहाँ पे जो कि जाकिर कॉलोनी चौकी क्षेत्र में दो पक्षों में आपस में पैसे के लेन देन का मामला था। इस बात के प्रकाश में आने पर एक पक्ष अपना पैसा मांगने उसके यहाँ गया था और दूसरे पक्ष ने लड़ाई झगड़े में उसके ऊपर एसिड डाल दिया। ऐसा प्रथम दृष्टया संज्ञान में आया, जिनको मेडिकल सहायता के लिए तत्काल रवाना कर दिया गया और इसमें तहरीर ली जा रही है। दोनों पक्ष एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। एक ये कह रहा है कि वो लूट करने आया था और दूसरा ये कह रहा है कि मेरा पैसा बाकी था और उसके मांगने के एवज में इसने एसिड डाल दिया। तो इन जो भी आरोप प्रत्यारोप हैं इनकी जांच की जा रही है और इनके विरुद्ध विधिक कार्रवाई करते हुए इनको जेल भेजा जाएगा। अभी कुछ लोग हिरासत में भी लिए गए हैं जो इसमें इस घटना में पार्टिसिपेट किए हैं, उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। इसमें टोटल दोनों पक्षों को लेकर के 3 लोग का नाम प्रकाश में आया है, जिसमें एक नूर आलम है, नूरिस है और शहजाद। ये जिससे पैसा लेने गया था उसी के ऊपर आरोप लगा रहा है, जो जिसका पैसा बाकी था, कि वो लूट करने आया था। तो इस तरह की 100 नंबर पे सूचना इसने क्रिएट की है।
जी।
तो दोनों पक्षों की पूरी गहनता से इसमें जांच करके इसमें विधिक कार्रवाई की जाएगी। या दोनों पक्ष दोषी पाए जाएंगे, दोनों के खिलाफ मुकदमा लिख के जेल भेजा जाएगा।
वहीं जिला अस्पताल के आकस्मिक चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर हरचरण सिंह ने Firstbyte को यह बताया।
हमारे पास में जो है दो पेशेंट आए हैं और एक मरीज का जो नाम है नूर आलम है, जिसकी उम्र करीब 26 वर्ष है और जो है उसे थाना लिसाड़ी गेट से पुलिस द्वारा लाया गया है।
जी। जी। जी।
उन्होंने कोई जो है एसिड जैसा पदार्थ अपने बदन पे डालना बताया गया था।
जी।
मरीज को जो है उसके फॉरेंसिक जांच के लिए सैंपल ले लिए गए हैं। मरीज की जो है प्राथमिक उपचार देकर उनको सर्जन के अधीन भर्ती कर लिया गया। दूसरा जो मरीज है उनका नाम है नूरिश नाम है, जिसकी उम्र 22 वर्ष है, जिसे पुलिस द्वारा लाया गया था। उन्होंने भी जो है कोई एसिड जैसा कोई चीज़ जो है उनके बदन पर डालना बताया गया था। उनके भी जो है सैंपल लेके फॉरेंसिक जांच के लिए सील पैक करके पुलिस को दे दिए गए हैं। इलाज हेतु उनको जो है सर्जन के अधीन भर्ती कर लिया गया है।
नूर आलम व नूर इस्लाम एसिड की चपेट में आए हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए firstbyte.tv। नमस्कार।